एक गीत सौ अफसाने। Radio Playback india लेकर आता है हर हफ़्ते हिंदी फ़िल्मों के किसी एक गीत से जुड़े कुछ मज़ेदार किस्से, कुछ रोचक कहानियाँ। एक गीत सौ अफसाने।
Radio Playback India.
एक गीत सौ अफसाने कार्यक्रम सुनने वाले सभी श्रोताओं को संज्ञा का नमस्कार। फिल्मी और गैर फिल्मी गीतों की बातें करते हुए और उनसे जुड़ी दिलचस्प किस्से कहानियों को सुनाते सुनते हुए कैसे एक एक करके सौ सप्ताह बीत गए पता ही नहीं चला। जी हाँ, यूँ ही गाते गुनगुनाते और उन यादगार गीतों से संबंधित जानकारियाँ समेट कर आपके साथ उन्हें बांटते हुए पूरे सौ सप्ताह गुजर चुके हैं। ये जैसे कल ही की बात हो जब हमने इस सीरीज़ की शुरुआत की थी, हम हैं राही प्यार के फ़िल्म के गीत घूंघट की आड़ से दिलबर का के साथ। और आज हम आ पहुँचे हैं इस सीरीज़ की सौवीं कड़ी पर, यानी कि हीरक जयन्ती अंक पर। इस खास मौके पर हम आप सभी श्रोताओं का तहे दिल से शुक्रिया अदा करते हैं, क्योंकि अगर आप ना होते तो शायद एक गीत सौ अफसाने भी ना होता। और आज के इस विशेष अवसर को और भी अधिक विशेष बनाने के लिए हमने सोचा कि क्यों ना आज कुछ अलग पेश किया जाए। इसलिए आज हम किसी एक गीत को शामिल करने के बजाय एक विषय को शामिल कर रहे हैं। दोस्तों, क्योंकि यह सप्ताह वैलेंटाइन डे का सप्ताह है तो चलिए आज हम बातें करें हिंदी फ़िल्मों के उन गीतों की जिनमें नायक ने नायिका से, नायिका ने नायक से या फिर दोनों ने एक दूसरे से आइ लव यू कहा हो। तीस के दशक से शुरू कर अब तक के फ़िल्म संगीत के इतिहास में इस तरह के गीतों की जानकारी लेकर हम हाजिर हैं एक गीत सौ अफसाने की आज की, यानी इस सीरीज़ के हीरक जयन्ती अंक में। शोध और आलेख सुजॉय चटर्जी का है और आज इसका वाचन कर रहे हैं समीर गोस्वामी।
दोस्तों, अगर आपसे ये पूछा जाए कि कुछ ऐसे हिंदी फ़िल्मी गीतों के नाम गिनाइए जिनके मुखड़े में आइ लव यू फ्रेज आता है तो आप आसानी से गाने तो बता ही देंगे। लेकिन अगर कोई ये पूछे कि वो कौन सा पहला हिंदी फिल्मी गीत था जिसमें ये तीन सुनहरे शब्द मुखड़े में कहे गए थे तो शायद आप सोच में पड़ जाएँ।
उपलब्ध जानकारी के अनुसार वो गीत था वर्ष 1940 में रेक्स पिक्चर्स के बैनर तले निर्मित फ़िल्म देशभक्त का। फ़िल्म में वज़ीर मोहम्मद खान ने अभिनय किया था। जी हाँ, ये वही वज़ीर मोहम्मद खान हैं जिन्होंने 1931 की फ़िल्म आलमारा में दे दे खुदा के नाम पे प्यारे के रूप में प्रथम हिंदी फिल्मी गीत गाने का रिकॉर्ड कायम किया था। खैर, वापस आते हैं देशभक्त पर। इस फ़िल्म में एक गीत था, I love you, I love you. तुम्ही ने मुझको प्रेम सिखाया, सोए हुए हृदय को जगाया। गीत के गायकों की जानकारी तो मिल न सकी, पर इस फ़िल्म के संगीतकार थे वसंत कुमार नायडू और गीतकार थे वाहिद कुरैशी और शेफ्ता। ये गीत दरअसल एक पैरोडी गीत है, जिसमें पिछले दशक के कुछ गीतों के मुखड़ों को लिया गया है। अब ये आइ लव यू वाला अंश क्या तीस के दशक के किसी मूल गीत से लिया गया है या नहीं, ये स्पष्ट रूप से कहा नहीं जा सकता। फिर इसके बाद 1944 में संगीतकार नौशाद साहब के संगीत में गीतकार डी एन मधोक ने एक गीत लिखा था, my dear my dear, I love you, मेरा जिया न लागे तेरे बिना, बोल कहाँ है तू। फ़िल्म थी जीवन, इसे जोहराबाई अंबाले वाली ने गाया था। रतन से पहले नौशाद साहब ने अपनी शुरुआती फ़िल्मों में इस तरह के कई हल्के फुल्के गीतों की रचना की थी, जो आज पूरी तरह से विस्मृत हो चुके हैं। ये गीत बहुत खास है, क्योंकि जोहराबाई की आवाज़ में और नौशाद के संगीत में ऐसे हिंग्लिश गीत की कल्पना करना बेहद मुश्किल है। पचास के दशक के शुरुआती सालों में आइ लव यू वाला कोई भी गीत सुनाई नहीं दिया। पर उन्नीस सौ में एस एच बिहारी का लिखा और रवि का संगीतबद्ध किया फ़िल्म दुल्हन में आशा भोसले और गीता दत्त का गाया एक गीत आया, जिसके बोल थे, आइ लव यू मैडम, ऐसे मचल के जाओ ना तुमको मेरी कसम। गीत एक स्टेज शो में फिल्माया गया, जिसमें नंदा और निरूपा राय क्रम से एक पश्चिमी आदमी और एक भारतीय नारी का भेष धरकर परफॉर्म करते हैं। गीता दत्त की आवाज़ नंदा को मिली है और आशा भोसले ने निरूपा राय के लिए गाया है। हिंदी फ़िल्म गीत कोश के अनुसार इस गीत का दूसरा हिस्सा है तो फिर तुमको क्या माँगता मैडम? गोरे गोरे हाथों में बाजे कंगना। राज कपूर की 1964 की फ़िल्म संगम में एक सिचुएशन ऐसी थी कि जब राज कपूर और वैजयंती माला अपने हनीमून के लिए यूरोप के टूर पर जाते हैं, वहाँ अलग अलग देशों की सैर कर रहे होते हैं।
और क्योंकि ये हनीमून ट्रिप है तो प्यार तो है ही। तो यूरोप में फिल्माए जाने वाले इन दृश्यों के लिए एक पार्श्व संगीत की आवश्यकता थी, पर राज कपूर हमेशा एक कदम आगे रहते थे। उन्होंने ये सोचा कि पार्श्व संगीत के स्थान पर क्यों न एक पार्श्व गीत रखा जाए, जो बिल्कुल इस सिचुएशन को मैच करता हो। उन्होंने अपने दिल की ये बात शंकर जयकिशन को बताई, साथ ही कुछ सुझाव भी रख दिए। राज कपूर नहीं चाहते थे कि ये किसी आम गीत के स्वरूप में बने और न ही इसके गायक कलाकार लता मुकेश या रफी हों। शंकर और जयकिशन सोच में पड़ गए कि क्या किया जाए। उन दिनों जयकिशन चर्च गेट स्टेशन के पास गैलार्ड होटल के बॉम्बली रेस्तरां में रोज़ाना शाम को जाया करते थे। उनकी मित्र मंडली वहाँ जमा होती और चाय कॉफी की टेबल पर गीत संगीत की चर्चा भी हुआ करती। उसी रेस्तरां में जो गायक वृंद ग्राहकों के मनोरंजन के लिए गाया करते थे, उनमें गोवा के कुछ गायक भी थे। उन्हीं में से एक थे विवियन लोबो। ऐसे ही किसी एक दिन जब जयकिशन संगम के इस गीत के बारे में सोच रहे थे, विवियन लोबो वहाँ कोई गीत सुना रहे थे। जयकिशन को एकदम से ख्याल आया कि क्यों ना लोबो से इस पार्श्व गीत को गवाया जाए। लोबो की आवाज़ में एक विदेशी रंग था जो इस गीत के लिए बिल्कुल सटीक था। बस फिर क्या था? विवियन लोबो की आवाज़ इस गीत के लिए चुन ली गई। पार्श्व में बजने वाले तीन मिनट के सीक्वेंस के लिए एक ऐसे गीत की आवश्यकता थी जिसमें कम से कम बोल हो, पर संदेश ऐसा हो कि जो सिचुएशन को न्याय दिला सके। तब राज कपूर ने ये सुझाव दिया कि हनीमून के दृश्य के लिए सबसे सटीक और सबसे छोटा मुखड़ा है आइ लव यू. तो क्यों ना अलग अलग यूरोपीय भाषाओं में इसी पंक्ति का दोहराव करके तीन मिनट के इस दृश्य को पूरा कर दिया जाए। सभी को ये सुझाव ठीक लगा और पूरी टीम जुट गई आइ लव यू के विभिन्न भाषाओं के संस्करण ढूँढने में। अंग्रेज़ी के अलावा जर्मन, फ्रांसीसी और रूसी भाषाओं का प्रयोग इस गीत में हुआ है और साथ ही इश्क है इश्क को भी शामिल किया गया है। 1966 की फ़िल्म अकलमंद में पीएल संतोषी का लिखा, ओपी नैयर का संगीतबद्ध किया गीत आया, सच कहूँ सच कहूँ सच कहूँ, सच, I love you very much. Rafi साहब और आशा जी की युगल आवाजों में ये एक कमाल का गीत है, पाश्चात्य धुनों पर आधारित। इस इंग्लिश गीत में आशा जी ने अपनी आवाज़ में कमाल के वेरिएशन का प्रदर्शन किया है।
इस गीत के अगले ही साल 1967 में आशा भोसले का गाया एक और गीत आया, I love you you love me, ओ मेरे जीवन साथी। फ़िल्म थी रात अंधेरी थी। अख्तर रोमानी का लिखा ये गीत उषा खन्ना के संगीत में था। गीत हेलेन पर फिल्माया गया है। सत्तर के दशक के शुरू में ही आशा भोसले की आवाज़ में दो आइ लव यू के गीत आए, जो सुपर डुपर हिट साबित हुए। पहला गीत था उषा अय्यर यानी उषा उत्थुप के साथ गाया हुआ 1970 की फ़िल्म हरे रामा हरे कृष्णा का जुगलबंदी गीत आइ लव यू, क्या खुशी, क्या गम। आनंद बख्शी के लिखे और राहुल देव बर्मन के संगीतबद्ध किए इस गीत में दोनों गायिकाओं की आवाजों का कॉन्ट्रास्ट सर चढ़कर बोलता है और आज भी ये गीत सुनने में बेहद आकर्षक लगता है। और दूसरा गीत है 1973 की फ़िल्म यादों की बारात का, किशोर कुमार के साथ गाया हुआ, मेरी सोनी, मेरी तमन्ना झूठ नहीं है मेरा प्यार, दीवाने से हो गई गलती, जाने दो यार, आइ लव यू. Majrooh Sultanpuri की गीत रचना और संगीत एक बार फिर पंचम का। दादा बर्मन, यानी सचिन देव बर्मन भी पीछे नहीं थे। 1976 में उन्होंने आशा भोसले से गवाया फ़िल्म बारूद का गीत, I love you you love me, लो मोहब्बत हो गई, तेरी दो आँखों में मेरी दुनिया खो गई। गीत लिखा आनंद बख्शी ने और सजा रीना रॉय के होठों पर। अस्सी के दशक के शुरू में ही आइ लव यू से सजा एक ऐसा गीत आया जिसने चारों तरफ़ धूम मचा दी। उन्नीस सौ बयासी में निर्मित पर 1986 में प्रदर्शित फ़िल्म खुद्दार के गीत साल उन्नीस सौ बयासी में ही जारी हो चुके थे। इस फ़िल्म में अमिताभ बच्चन और परवीन बॉबी पर फिल्माया। अंग्रेज़ी में कहते हैं कि आइ लव यू बेहद कामयाब साबित हुआ और लता मंगेशकर ने संभवतः किसी गीत में पहली बार आइ लव यू कहा। साथ में थे किशोर कुमार। गीत मजरूह का और संगीत राजेश रोशन का। इस गीत के बाद तो लता जी ने कई गीतों में ये तीन गोल्डन वर्ड्स कहे। उन्नीस सौ नवासी की फ़िल्म मिल गई मंजिल मुझे, मैं उनका एकल गीत था। मेरे अच्छे पिया, मैंने गुस्सा किया, मुझे माफ़ कर दे, आइ लव यू, मेरी जान गुस्से क्यों दिल साफ़ कर दे। ये आनंद बख्शी राहुल देव बर्मन की रचना थी। 1985 में एक कम चर्चित फ़िल्म आई थी आइ लव यू शीर्षक से, जिसमें उषा खन्ना का संगीत था। इस फ़िल्म का शीर्षक गीत अनुराधा पौडवाल और किशोर दयाराम की आवाजों में था। पहली बार मिले हैं, लेकिन ऐसा लगता है कि जैसे हम तुम एक दूजे को सदियों से पहचानते हैं। आइ लव यू.
1986 में एक फ़िल्म आई थी, प्यार हो गया। फ़िल्म तो बुरी तरह असफल रही, पर इस फ़िल्म का एक गीत खूब चला था। शब्बीर कुमार और अलका याग्निक का गाया, रुकी रुकी सांसों से, तीन प्यारे लफ्जों में, सब कुछ कह गई तू, आइ लव यू. गीत के संगीतकार थे धीरज धनक और गीतकार थे जे व्यास। आश्चर्य की बात यह है कि ये गीत दरअसल 1982 में बनी पाकिस्तानी फ़िल्म आइ लव यू का शीर्षक गीत था। बिल्कुल वही मुखड़ा, हूबहू वही संगीत, यहाँ तक कि अंतरों के बोल भी वही। गीतकार तस्लीम फजली, मसरूर अनवर और ख्वाजा परवेज। संगीत एम अशरफ का और आवाजें थी नहीद अख्तर, हमीदा अख्तर, अहमद रुश्दी, ए नैयर और महनाज की। उन्नीस सौ सतासी की ब्लॉकबस्टर फ़िल्म मिस्टर इंडिया में आइ लव यू से सजा एक सुपरहिट गीत था। किशोर कुमार और अलीशा चिनाई की आवाजों में श्रीदेवी और अनिल कपूर पर फिल्माए गए इस सेंसुअस गीत ने धूम मचा दी थी। काटे नहीं कटते दिन ये रात, कहनी थी तुमसे जो दिल की बात, लो आज मैं कहती हूँ, आइ लव यू. Javed Akhtar के बोल, लक्ष्मीकांत प्यारेलाल का संगीत। उन्नीस सौ नवासी की फ़िल्म मैंने प्यार किया के अंताक्षरी गीत में इसी मुखड़े का सहारा लेकर भाग्यश्री ने सलमान खान को आइ लव यू कहा था, लता मंगेशकर की आवाज़ के ज़रिए। नब्बे के दशक में तो जैसे आइ लव यू वाले गीतों की लड़ी लग गई। 1990 में दो लोकप्रिय गीत आए। पहला फ़िल्म जंगल लव से, लैला ने कहा जो मजनू से, रांझा ने कहा जो हीर से, वही मुझसे कह दे तू आइ लव यू, जिसे अनुराधा पौडवाल और मनहर उधास ने गाया। संगीत आनंद मिलिंद का और गीत समीर का था। दूसरा गीत अलका याग्निक की आवाज़ में फ़िल्म महासंग्राम से। माधुरी दीक्षित पर फिल्माया ये मस्ती भरा गीत है, आइ लव यू, प्यार करूँ छू, झाला मला प्रेम झाला। एक अकेले उन्नीस सौ इक्यानवे के साल में ही कम से कम तीन गीत बने। पहला गीत था फ़िल्म सौदागर का, जिसने इलू इलू को हर आम खास के होठों पर चढ़ा दिया। लगभग दस मिनट अवधि के इस गीत में बड़ी सुंदरता से इलू इलू यानी आइ लव यू का अर्थ समझाया गया है। आनंद बख्शी और लक्ष्मीकांत प्यारेलाल की जोड़ी का ये कमाल था। कविता कृष्णमूर्ति, मनहर उधास, सुखविंदर सिंह और उदित नारायण की आवाजों में ये गीत लोकप्रियता की चोटी पर पहुँचा। इसी साल की एक और ब्लॉकबस्टर फ़िल्म थी फूल और कांटे, जिसने अजय देवगन को रातों रात स्टार बना दिया। इस फ़िल्म के तमाम हिट गीतों के अलावा एक सेंसस गीत था।
मिस्टर इंडिया के गीत को रिक्रिएट करने की कोशिश में समीर और नदीम श्रवण ने अलीशा चिनाय की आवाज़ का सहारा लिया। साथ में थे उदित नारायण और गीत था, दिल ये कहता है कानों में तेरे, थोड़ा करीब आके बाहों में लेके, धीरे से मैं एक बात कहूँ, आइ लव यू. और उन्नीस सौ इक्यानवे का तीसरा गीत था जान की कसम फ़िल्म का, I just call to say I love you. ये भी समीर नदीम श्रवण की देन है। पर गीत प्रेरित है उन्नीस सौ चौरासी के स्टीवी वंडर के गाए मशहूर व पुरस्कृत गीत I just called to say I love you से। जान की कसम में अनुराधा पौडवाल और उदित नारायण ने इसी धुन पर गाया, मोहब्बत की पहली एक नज़र में तूने मुझको पा लिया था ए सनम, जो मैं कभी भी कह न सकी, मेरे दिल ने वो कह दिया। I just called to say I love you. और इसी धुन पर राम लक्ष्मण ने भी बांधा था, मैंने प्यार किया फ़िल्म के शीर्षक गीत को। बस आइ लव यू की जगह आ गया, शायद मैंने प्यार किया। उन्नीस सौ बयासी में ब्लॉकबस्टर फ़िल्म राजू बन गया जेंटलमैन में शाहरुख खान और जूही चावला पर फिल्माया कुमार सानू व अलका याग्निक का गाया गीत, सीने में दिल है, दिल में है धड़कन धड़कन में है तू ही तू, ए मेरी पहली तमन्ना, ए मेरी आखिरी आरज़ू, आइ लव यू. बहुत लोकप्रिय रहा। देव कोहली के बोल, जतिन ललित का संगीत। इसी साल फ़िल्म युद्धपथ में भी एक गीत था, फैज अनवर का लिखा। दिलीप सेन, समीर सेन के संगीत में कुमार सानू व कविता कृष्णमूर्ति का गाया, छाने लगा कैसा नशा, जाने मुझे ये क्या हुआ, ऐसा लगे धीरे से दिल ये कहे, ओ आइ लव यू. ये गीत अधिक चर्चित नहीं हुआ। उन्नीस सौ चौरानवे में भी तीन गीत बने। पहला फ़िल्म रखवाले में मोहम्मद अज़ीज़ का गाया आइ लव यू. दूसरा फ़िल्म गोपी किशन में कुमार सानू, अलका याग्निक का गाया, दिल की बात लबों पे लाऊं, आजा तुझको आज बताऊँ, आइ लव यू. ये दो गीत भी ज़्यादा कामयाब नहीं रहे, पर तीसरा गीत फ़िल्म ये दिल लगी का हिट हुआ। लता मंगेशकर और कुमार सानू का गाया, होठों पे बस तेरा नाम है, तुझे चाहना मेरा काम है, तेरे प्यार में पागल हूँ मैं सुबह शाम, जानम I love you you love me. नए जमाने के गीतों में जब जब लता जी की आवाज़ गूंजी, तब तब ये बात फिर से साबित हुई कि लता जी तो बस लता जी ही हैं।
आइ लव यू के साथ अलीशा चिनॉय का रिश्ता जारी रहा उन्नीस सौ पंचानवे में, जब अनु मलिक ने उनसे और कुमार सानू से गवाया फ़िल्म गुंडाराज का डुएट, आँखों में बसाकर ख्वाब तेरे मैं झूमती रहती हूँ, तेरा नाम हथेली पे लिखकर मैं चूमती रहती हूँ, आइ लव यू. ये गीत काफ़ी हिट हुआ जिसे लिखा था ज़फ़र गोरखपुरी ने। उन्नीस सौ छियानवे में आइ लव यू का एक बेहद लोकप्रिय गीत तो आया, लेकिन इसमें प्रेमी ने अपनी प्रेमिका से नहीं, बल्कि एक बच्चे ने अपने पिता से आइ लव यू कहा था। जी हाँ, फ़िल्म अकेले हम अकेले तुम में आदित्य नारायण और उदित नारायण का गाया, तू मेरा दिल, तू मेरी जान, ओ आइ लव यू daddy. Anu Malik के उत्कृष्ट गीतों में से एक है। इसे मजरूह सुल्तानपुरी ने लिखा था। उन्नीस सौ की फ़िल्म दावा में भी एक बेहद हिट गीत था, दिल में है तू, धड़कन में है तू, ओ my darling, I love you. गीत रानी मलिक, संगीत जतिन ललित, गायक कुमार सानू व पूर्णिमा। नब्बे के दशक के जाते जाते जैसे फिल्मी गीतों की धारा ने एक मोड़ ले ली। अब गीतों में प्यार के इजहार कुछ अलग ही तरीकों से होने लगे। गीतों में आइ लव यू कहने का चलन धीरे धीरे खत्म होने लगा। 2000 के दशक में गिनती भर के गीत बने जिनमें आइ लव यू बोला गया हो। उल्लेखनीय गीतों में एक था 2002 की फ़िल्म मुझसे दोस्ती करोगे में सोनू निगम व अलीशा चिनाय का गाया गीत, कोई कभी मुझसे ना कहे, ओ my darling, I love you. गीत आनंद बख्शी, संगीत राहुल शर्मा। ये गीत बख्शी साहब के लिखे अंतिम गीतों में से एक है। ऋतिक रोशन और करीना कपूर पर फिल्माया ये गीत यंग जनरेशन के लिए जैसे एक ताजे हवा के झोंके की तरह आया, पर फ़िल्म के पिट जाने से गीत बहुत अधिक सुनने को नहीं मिला। फिर 2008 में आतिफ असलम का गाया फ़िल्म रेस का गीत आया, पहली नज़र में कैसा जादू कर दिया, बेबी आइ लव यू. ये गीत उन दिनों बेहद हिट साबित हुआ और उन दिनों तो आतिफ असलम छाए हुए थे। समीर का गीत, प्रीतम का संगीत। प्रीतम के ही संगीत में 2011 की फ़िल्म बॉडीगार्ड में ऐश किंग और क्लिंटन सेरेजो का गाया नीलेश मिश्रा का लिखा गीत आया, दिल का ये क्या राज है, जाने क्या कर गए, जैसे अंधेरों में तुम चांदनी भर गए, करे चाँद तारों को मशहूर इतना क्यों, कमबख्त इनसे भी खूबसूरत है तू, आइ लव यू. बस फिर इसके बाद शायद ही किसी गीत में किसी नायक या नायिका ने एक दूसरे को आइ लव यू कहा होगा। फ़िल्में आज अत्यंत वास्तविक बन गई हैं।
उनमें नाटकीयता अब ना के बराबर है। अब आइ लव यू कहा भी जाता है तो संवादों में। गीत गाकर नाटकीय शैली में आइ लव यू कहने की परंपरा अब खत्म हो चुकी है।
और यहाँ आकर पूरी होती है एक गीत सौ अफसाने की आज की कड़ी। आशा है आपको पसंद आई होगी। शोध और आलेख सुजॉय चटर्जी का, वाचन समीर गोस्वामी का और प्रस्तुति संज्ञा टंडन की। तो अब आज के लिए दीजिए इजाज़त। अगले हफ़्ते फिर मिलेंगे एक और गीत की जानकारी के साथ। नमस्कार। एक गीत सौ अफसाने।
Radio Playback India.